Bihar में बागेश्वर धाम के Dhirendra Shastri ने पाँच दिन कथा सुनाई और दरबार लगाया। बाबा का शुरू से ही विरोध हुआ। बयान पर बयान आए, पोस्टर फाड़े गए और कालिख भी पोत दी गई, लेकिन बाबा और भक्तों ने अपने अंदाज में ही जवाब दिया। कथा में बार बार कहा गया, Bihar के पा/गलों। इसको लेकर भी आरजेडी नेताओं ने आपत्ति जाहिर की, लेकिन बाबा नहीं रुके। जाते-जाते उन्होंने बता दिया कि इसका मतलब क्या है। पांच दिन तक Bihar में काबा की जगह बागेश्वर बाबा की चर्चाएं होती रही। Dhirendra Shastri ने विरोध के बीच नया कीर्तिमान स्थापित कर दिया। Bihar के इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ जब किसी कार्यक्रम में भीड़ ने रिकॉर्ड तोड़ दिया। अब तक Bihar में किसी पॉलिटिकल या धार्मिक आयोजन में इतना ज्यादा जन सैलाब नहीं उमड़ा था। रिकॉर्ड 30 लाख से ज्यादा भक्त बाबा की कथा सुनने पहुंचे थे। चिलचिलाती धूप वाली गर्मी में कोई बाहर नहीं निकलना चाहता था, लेकिन बाबा की कथा में हर तरह का कष्ट सहकर लोग डटे रहे। विरोधियों ने हर कदम पर चुनौती दी, लेकिन बाबा ने सभी का शालीनता से जवाब दिया। कथा में बाबा की एक बात खूब चर्चाओं में रही। Dhirendra Shastri ने कहा, कैसे हो Bihar के पा/गलों, अगर हमें पता रहता कि इतने पागल Bihar में है तो हम पहले ही चले आते। इस बयान पर मंत्री तेज प्रताप यादव ने भी कड़ा विरोध जताया था। बुधवार को Bihar में कथा के अंतिम शाम में उन्होंने जाते-जाते पागल की परिभाषा भी बताई। Dhirendra Shastri ने कहा, बिहारियों की श्रद्धा को देखकर पागल कहा था, जो प्रभु को पाकर उसमें गल जाए उसे ही पागल कहते हैं। यानी कि बाबा जी ने जाते-जाते पागल शब्द के अर्थ को भी बता दिया। Bihar में जब बागेश्वर धाम के पंडित Dhirendra कृष्ण शास्त्री का कार्यक्रम तय हुआ तो हर स्तर से विरोध किया गया। आयोजकों ने कार्यक्रम के लिए गांधी मैदान मांगा, लेकिन प्रशासन ने सुरक्षा का हवाला देते हुए अनुमति नहीं दी। फिर Naubatpur में स्थित तरेत मठ की जमीन पर कार्यक्रम फाइनल हुआ। जिला प्रशासन ने 13 से 17 मई तक Naubatpur में हनुमंत कथा और 15 मई को दिव्य दरबार लगाने की अनुमति दे दी। प्रशासन की अनुमति के बाद पंडित Dhirendra कृष्ण शास्त्री का पॉलिटिकल विरोध शुरू हो गया। लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे और Bihar सरकार में वन एवं पर्यावरण मंत्री तेज प्रताप यादव से लेकर कई मंत्रियों ने बाबा के विरोध में विवादित बयान भी दे दिए। बताते चलें कि शिक्षा मंत्री डॉक्टर चंद्रशेखर के साथ ही सहकारिता मंत्री सुरेंद्र यादव ने भी कड़ा विरोध जताया था। राजद के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह ने तो यहां तक कह दिया कि ऐसे लोगों को जेल में रहना चाहिए। जाप अध्यक्ष पप्पू यादव भी बाबा के विरोध पर उतर आए थे। वहीं बता दें कि वन एवं पर्यावरण मंत्री तेज प्रताप यादव और सहकारिता मंत्री सुरेंद्र यादव के साथ शिक्षा मंत्री डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह ने भी विरोध किया और बाद में बताते चले कि किसी भी तरीके से बाबा के कार्यक्रम ना हो, इसके भी खूब लोगों ने तैयारी की थी, लेकिन आखिरकार बाबा का कार्यक्रम तरेत पाली मठ में आयोजित की गई।